क्या आपने कभी सोचा है कि आपके पसंदीदा पेमेंट एप्स कितने सुरक्षित हैं? अगर हम कहें कि भागलपुर के एक युवा प्रतिभाशाली लड़के ने भारत के एक टॉप पेमेंट प्लाटफॉर्म में एक बड़ी खामी खोज निकाली है, तो आप क्या कहेंगे? हाँ, आपने सही सुना, आइए जाने इस रोमान्चक कहानी के बारे में, जहां मयंग नाम के एथिकल हैकर ने फोन पे को चकमा दिया और इसके लिए सम्मानित भी किया गया, मिलिए मयंग से जो भागलपुर के बुढ़ानात के रहने वाले हैं, यह तकनीक प्रेमी युव क्या हुआ, मैं फोन पे से यूपियाई किसी को कर रहा था, तो उसमें क्या हुआ कि मैं अचानक मेरे माइंड में आया कि क्या कोई फोन पे को हैप कर सकता है क्या, तो उसके बाद फिर मैं उस पे रिसर्ट से चालू कर दिया फोन पे का उप्योग करते हुए, मयंक ने कुछ अजीब देखा, अपनी तेज समझ और विशेशग्यता का इस्तिमाल करते हुए, उन्होंने इसे और गहराई से जांचने का फैसला किया, और आपको पता है क्या, उन्होंने बिना OTP के फोन पे में लोगिन कर लिया, जिनक से अंगिनत उप्योग करताओं को खत्रा हो सकता था, जैसे आप एप को उपन करेंगे, तो उसमें क्या होता है कि मोबाईल लंबर डालने के बाद, OTP वाला सेक्सान आता है, तो उसमें क्या हो रहा था कि मैं अपना टूल से OTP वाला रिक्वेस्ट को हटा देता था, और क् कि देखिये, जो कि सही जो वेबसाइट या एप रहता है, उसमें अगर आप OTP वाला रिक्वेस्ट हटा आते हैं, तो वो जो है, वो काम नहीं करेंगा, वो बिना OTP के लोगीन ही नहीं होगा, तो इसमें सबसे बरा क्रिटिकल इसू क्या था, कि कोई भी इसको हैकर हैक कर स OTP में बाइपास करके लोगीन मार देता था, OTP बाइपास हो जा रहा था उससे, और लोगीन करने के बाद जो है, हेल्थ, हेल्प, सपोर्ट से कोई भी उनकी जो यूजर्स की जो डिटेल वो पूछ सकता था और उनका ट्रांजेक्शन देख सकता था, जो भी चीज है, वो और कमपनी ने तुरंत कारवाई की, गहन जांच के बाद, फोनपे ने इस खामी को स्वीकार किया और इसे ठीक करने के उपाई किये, मयंग की कोशिशों को मान्यता देते हुए, उन्हें फोनपे के हॉल आफ फे में शामिल किया गया और कमपनी द्वारा सम्मानित किया जा और उसके बाद उन्होंने मेरे नाम को जो है अपने वेबसाइट के हॉल आफ फेम में लिखा है, जिसमें कि आप गूगल पे सर्च करके देख सकते हैं, फॉन पे हॉल आफ फेम की नाम से उसमें मयंग कुमार के नाम से मेरा नाम होगा, तो उसमें क्या है कि नाम पे जैसे आप किलिक किजिएगा, तो मेरा LinkedIn प्रोफाइल खुल जाएगा, फॉन पे में ही मुझे सबसे बड़ा क्रिटिकल इसु मिला है, मैं मयंग कुमार अभी कलिंगा यूनिवर्सिटी से BCA की पढ़ाई कर रहा हूँ, साल भर पहले मुझे गूगल पे बग मिला था, जिसमें कि hacker जो है, वो किसी के mail ID से किसी को email कर सकता था, और data leak का कुछ bug मिला था उसमें, तो वो समय ने Google को report किया था, तो उन्होंने मुझे all of fan दिया था, और कुछ gifts मेरे घर पे भेजे थे, और उसके कुछ दिन बाद जो है, मैं फिर NASA पे research करने लगा, कि NASA को कोई hack कर सकता है कि नही तो जैसे मैं उसपे research कर रहा था, तो उसपे क्या हो रहा था कि employee का data leak हो रहा था, जैसे कि email ID, password, user ID, password, ये सब leak हो रहा था, तो उसके बाद फिर मैंने NASA को report किया कि Local 18 के लिए भागलपुर से सत्यम कुमार की report